दोस्तों स्वागत करता हूं मैं आपका अपने YouTube channel Indian experiment में। तो आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज हम बनाने जा रहे हैं homemade Lighter जो rechargeable होगा और काफ़ी यूजफुल होगा, वो हम वीडियो में देखेंगे दोस्तों। लेकिन दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूं कि आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और लाइक वीडियो को ज़रूर करें। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
तो दोस्तों जो हमने homemade Lighter बनाया है, सबसे पहले हम उसकी चार्जिंग का टेस्ट कर लेते हैं। जैसे ही दोस्तों हम उसका जैक सॉकेट में कनेक्ट करते हैं, वैसे ही रेड लाइट ब्लिंक करने लगती है, जैसा कि आपको डिस्प्ले में दिखाई दे रही होगी दोस्तों। और जैसे ही यह चार्जिंग फुल हो जाएगी तो ब्लू कलर की लाइट दूसरी साइड ब्लिंक करने लगेगी दोस्तों। चलिए अब दोस्तों हम इसे थोड़ा सा टेस्ट करके मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों ये मैंने कैरी बैग जो होता है उसे जलाकर दिखाऊंगा दोस्तों। देखिए कितना रेड हो जाता है ये थोड़ी सी ही देर में।
दोस्तों ये Homemade Lighter काफ़ी यूज़फुल है, आप इसे यूज़ करेंगे तो काफ़ी इंजॉय करेंगे इसे यूज़ करते हुए, जैसा कि मैं आपको वीडियो में दिखाई दे रहा होगा दोस्तों। और दोस्तों इसे चार्जिंग में भी कोई इशू नहीं आता, कोई प्रॉब्लम नहीं आता दोस्तों। अब मैं आपको एक बीड़ी का बंडल जो होता है उसकी एक बीड़ी जला के दिखाऊंगा आपको। वैसे मैं सजेस्ट नहीं करता दोस्तों कि आप इस तरीके से आप इसे यूज़ करें, लेकिन मेरा काम है वीडियो में हर डिटेल को आप तक पहुंचाना। तो देखिए दोस्तों कितनी सी देर में इसने बीड़ी को रेड कर दिया है और काफ़ी वर्क करता है, अच्छा वर्क करता है। तो दोस्तों तो दोस्तों इस वीडियो में हम लैपटॉप की बैटरी का यूज़ करने वाले हैं। वैसे हमारे पास काफ़ी बैटरी अवेलेबल है, लेकिन ज़्यादा वोल्ट होने की वजह से इनके अंदर एम्पेयर नहीं होते हैं। लेकिन 3.7 जो लैपटॉप की बैटरी होती हैं काफ़ी पावरफुल होती हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको ज़रूर पता लग जाएगा कि कितनी पावरफुल होती हैं। दोस्तों ये मैंने लैपटॉप का जो बैटरी का कवर था ये ऑलरेडी उसमें से निकाल दी थी, तो मैंने सोचा आपको पहले बता देता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों आपके पास लैपटॉप की बैटरी अवेलेबल है तो ठीक है, वरना आप किसी भी कंप्यूटर शॉप पे, जहाँ भी कंप्यूटर रिपेयरिंग की शॉप है वहाँ से ख़रीद सकते हैं दोस्तों। और जितनी भी लैपटॉप की बेकार बैटरी होती है, ऐसा नहीं होता कि उनमें सारे डेड सेल हों, तो एक दो डेड सेल होते हैं, बाकी चार पांच सही निकल जाते हैं दोस्तों। तो दोस्तों हम दो सेल लेंगे और उनको दोनों तरफ से टाई से अच्छी तरीके से बंद कर देंगे दोस्तों।
दोस्तों दूसरी टाई भी हम लगा लेंगे, जैसे कि आपने देख रहे होंगे डिस्प्ले पर, और उसे अच्छी तरीके से टाइट कर लेंगे। दोस्तों आप भी मेरी वीडियो को देखकर homemade Lighter बना सकते हैं घर पर। तो दोस्तों अब हम इन दोनों को टाई के जो एक्स्ट्रा वायर बचे हुए हैं उन दोनों को कट कर लेते हैं। दोस्तों आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं ताकि आपको अच्छी अच्छी वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे दोस्तों। तो दोस्तों हम दो स्क्रू लेंगे जो बोल्ट के साथ आते हैं, आपको ये किसी भी हार्डवेयर शॉप पे मिल जाएंगे।
आराम से मिल जाएंगे दोस्तों। और अब हम क्या करेंगे, आइसक्रीम स्टिक का यूज़ करने वाले हैं। जो इनके दोनों के बीच में गैप था उन दोनों के बीच में हमने ये सेट कर दिया है दोस्तों। अब दोस्तों अब हम क्या करेंगे, वायर का यूज़ करेंगे। दोस्तों आप एक वायर यूज़ करते हुए एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें कि वायर वन एम एम से कम ना हो।
दोस्तों मैंने वन एम एम का वायर यूज़ किया है और जो नीचे नेगेटिव और पॉजिटिव जो कनेक्शन थे उसे अच्छी तरीके से कनेक्ट कर लिया, जैसा कि आपके डिस्प्ले में दिखाई दे रहा होगा दोस्तों। अब मैंने जो वायर था उसमें से ही निकाल के एक कनेक्शन डायरेक्ट कर लिए हैं और एक कनेक्शन को टच करने के लिए छोड़ दिया है दोस्तों। आप देखेंगे तो अभी समझ जाएंगे। तो दोस्तों ये nicrome wire है, आपको किसी भी इलेक्ट्रिकल शॉप पे मिल सकती है। मेरे पास पुराना हीटर पड़ा था तो दोस्तों मैंने उसमें से निकाल ली थी दोस्तों।
अब दोस्तों हम nicrome wire के सर्कल बना लेंगे, जैसा कि आपको डिस्प्ले पे दिखाई दे रहा है। आप ज़रूरी नहीं है कि इसमें यूज़ करें। तो दोस्तों हमने कनेक्ट कर दिया है और जो एक स्क्रू से पॉइंट था वो डायरेक्ट कनेक्ट नहीं किया है, जिस क्योंकि जब हम इसे कनेक्ट करेंगे जब जाके ये कनेक्शन ऑन होगा। तो चलिए दोस्तों अब इसका एक पॉइंट और रह गया है। तो दोस्तों homemade Lighter जो हमने बनाया है उससे सबसे पहले टेस्ट करके दिखाते हैं कि एक पेपर को ये कैसे जला देता है और कितना ईजिली जला देता है दोस्तों। जैसे ही मैं वायर कनेक्ट करता हूँ, कनेक्शन कनेक्ट करता हूँ, देखिए दोस्तों मैं साइड कर देता हूँ इस वायर को, तो वैसे ही जो nicrome wire है वो रेड हो जाता है दोस्तों। तो दोस्तों इसकी बैटरी कहीं ख़त्म ना हो जाए इसके लिए मैं एक 5 वोल्ट का चार्जिंग मॉड्यूल लगाऊंगा, जो आप किसी भी अपने नॉर्मल चार्जर से इसको सेल को दोबारा कनेक्ट करके रिचार्ज कर सकते हो और इससे इसकी पावर बनी रहेगी दोस्तों और ये लॉन्ग लाइफ चलेगा दोस्तों। आप इससे अपने घर में गैस भी यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने एक टाई लगाकर इसे कनेक्ट कर लिया है और ये जो पॉजिटिव का कनेक्शन है पॉजिटिव कर दिया है और नेगेटिव का नेगेटिव कर दिया है दोस्तों। ये प्रिंट प्रिंटेड आते हैं कंपनी से, आप देखेंगे तो आपको पता लग जाएगा दोस्तों। और मैं आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे, दे दूंगा, आप वहां जाकर भी इसे परचेज़ कर सकते हैं दोस्तों। जैसे ही मैंने कनेक्शन लगाया है तो दोस्तों रेड कलर की लाइट आपको डिस्प्ले पे दिखाई दे रही होगी दोस्तों, ये ब्लिंक हो, ब्लिंक करने लगी है दोस्तों। तो दोस्तों आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी है दोस्तों। और आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको मेरे बनाई हुई अच्छी अच्छी वीडियो आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलती रहे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, और ये जो मैंने बंडल का टेस्ट किया था अब दोबारा टेस्ट करके दिखाता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों मैंने काफ़ी अच्छी अच्छी वीडियो अपनी playlist में बना रखी हैं। आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि मेरा चैनल थोड़ा न्यू है तो आपको सर्चिंग लिस्ट में नहीं आता होगा, तो दोस्तों आप एक बार चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको मेरी वीडियो के हर नोटिफिकेशन मिलते रहे दोस्तों। थैंक यू सो मच दोस्तों, वीडियो को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए।